Hello friends, Madhumita little kitchen में वेलकम. मैं हूँ मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैंने जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आता है। मतलब ऐसा कोई नहीं है जो ये रेसिपी खाना पसंद नहीं करते। मैं आज घर में बना के दिखा रही हूँ पिज़्ज़ा का रेसिपी, वो भी बिना ओवन की, परफेक्ट टेस्ट के साथ। अपने मनपसंद वेजिटेबल डाल के बहुत बढ़िया सा आसानी से पिज़्ज़ा का रेसिपी आप लोग घर पे बना सकते हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक कप मैदा से मैंने दो दो पिज़्ज़ा बना के दिखाऊँगी और ये जो पिज़्ज़ा बेस है वो भी घर पे बनाऊँगी बहुत आसानी से। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर ये बढ़िया सा पिज़्ज़ा का रेसिपी शेयर करते हैं। ये पिज़्ज़ा बनाने के लिए सबसे पहले मुझे पिज़्ज़ा का जो बेस है पिज़्ज़ा बेस बनाना पड़ेगा। तो पिज़्ज़ा बेस बनाने के लिए सबसे पहले आटा नीड करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिया सबसे पहले एक बाउल, बाउल के अंदर डाल देती हूँ ये मिल्क। एक कप मिल्क लिया। ये जो मिल्क है ये थोड़ा सा गर्म है, मतलब गुनगुना गर्म है। आप डालती हूँ इसमें एक टेबल स्पून ईस्ट, मतलब एक कप मैंने मैदा यूज करूँगी तो इसीलिए एक टेबल स्पून मैंने ईस्ट डाल दी हूँ। मेजरमेंट भी आप लोग सही तरीके से डालेंगे तो परफेक्ट ये बेस भी बनेगा। डाल देती हूँ एक टेबल स्पून शुगर, अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। ये जो मिल्क है ये थोड़ा सा गुनगुना गर्म होना चाहिए, ऐसे फिर क्या होगा, इस अच्छी तरह से एक्टिवेट भी हो जाएगा और ये शुगर जो है वो भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। अब मैंने ये देखिए दूसरा वाला एक बाउल में डाल दिया एक कप मैदा, डालती हूँ थोड़ी सी नमक और डाल देती हूँ इसके अंदर मैंने जो मिल्क एक्टिव वाला जो मिल्क है, मतलब जो इस डाल के मिल्क रखी थी। अगर पिज़्ज़ा बेस जो है वो परफेक्ट बनेगा तो इसका टेस्ट भी, पिज़्ज़ा का टेस्ट भी परफेक्ट आएगा। अच्छी तरह से मिला लेती हूँ, ये स्पून से नहीं होगा, हाथ की हेल्प से अच्छी तरह से बहुत ही बढ़िया सा एक डो बनाना है, मतलब थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब मैंने डाल देती हूँ यहाँ पे दो चम्मच ऑयल, बाद में मैंने थोड़ा सा बटर डालूँगी तो इसीलिए अभी दो चम्मच मतलब दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया। आप देखिए मैंने फ्लोर के ऊपर थोड़ा सा डाल दिया सूखा मैदा, आप मैंने इसको निकाल लिया। अच्छी तरह से इस तरह की आटा को नीड करना है तभी बढ़िया सा सॉफ्ट ये डो बनेगा। ये देखिए किस तरह की मैंने इसको नीड कर रही हूँ। मैंने बहुत सारा ब्रेड या केक का रेसिपी भी शेयर कर चुकी हूँ, मतलब ये पाव ब्रेड, नॉर्मल ब्रेड मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप लोग चाहे तो देख सकते हैं। अब मैंने डाल दी तो दो से तीन क्यूब बटर, बटर जरूर डालना, बहुत बढ़िया सा टेस्ट भी आएगा और ये जो मतलब डो है वो भी परफेक्ट सॉफ्ट बनेगा। ये देखिए अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। ब्रेड बनाने के लिए भी हम लोग इसी तरह के मैदा नीड करती हूँ। ये देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, आठ से दस मिनट मैंने इसी तरह की इस आटा को अच्छी तरह से नीड गया। ये देखिए कितना बढ़िया सा सॉफ्ट बन गया। अब भी मैंने दिखा दूँ कि सॉफ्ट हुआ, मतलब ये जो डो है अच्छी तरह से हुआ कि नहीं। मैंने थोड़ा सा टुकड़ा ले लिया। ये देखिए मैंने जितना इसको खींच रही हूँ कितना बढ़िया सा, ये देखिए बहुत ही पतला इसके जो लेयर है निकाल के आ रही है, मतलब देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट। इस तरह की आटा नीड करना है, जितना बढ़िया सा आटा नीड करेंगे उतना ही बढ़िया सा ये जो पिज़्ज़ा का बेस है वो परफेक्ट बनेगा।
अब मैंने इसको, इस डो को एक से डेढ़ घंटा कम से कम ढक के रख दूँगी, क्योंकि अभी ठंडी के मौसम में इतना जल्दी ये फूलेगा नहीं। दो घंटा से ज़्यादा टाइम भी लग सकते लेकिन अच्छी तरह से इस डो को मतलब इसको अच्छी तरह से डबल होना चाहिए। इसको अच्छी तरह से मिला ले। अब मैंने एक डिब्बा के अंदर डाल के इसको एक बाउल के अंदर डाल दिया और इसको कम से कम एक से डेढ़ घंटा ढक के रख देते हो। डेढ़ घंटा के बाद मैंने दिखाते हो। ये देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट ये आटा फूल गया। ये देख लीजिए। इस तरह के अगर डो बनेगा तो ये पिज़्ज़ा बेस जो है वो भी परफेक्ट बनेगा। अगर पिज़्ज़ा बेस सॉफ्ट नहीं होगा तो क्या होगा? वो कड़क होगा मतलब बिस्किट जैसा खाने में लगेगा, पिज़्ज़ा जैसा लगेगा नहीं। तो इसीलिए दुकान जैसा अगर पिज़्ज़ा खाना है तो इसी तरह की डो को भी बनाना पड़ेगा। अब मैंने देखिए एक कप मैदा लिया था, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया ताकि इसमें दो पिज़्ज़ा बनेगा। अभी पहले मैंने एक को रख देती हूँ और देखिए किस तरह से मैंने बना रही हूँ। अच्छी तरह से इसको मतलब मैंने लाटूँगी नहीं, थोड़ा सा मैंने हाथ की हेल्प से अच्छी तरह से इसको फैला दूँगी। ये देखिए, इसको ज़्यादा नीड नहीं करेंगे, ये फूलने के बाद अगर ज़्यादा देर तक तो इसको नीड करेंगे कि तो फिर क्या होगा, ये देखिए इसका जो फर्मेंटेशन हुआ वो निकल जाएगा। तो इसीलिए कोशिश कीजिए ज़्यादा इसको कुछ मूव नहीं करना है, इसी तरह के हाथ के मतलब हल्का हाथ से इसी तरह के ऐसे प्रेस करके थोड़ा सा बढ़ाना है मतलब ऐसे ही रोटी जैसा कर लेना है। अगर आप हाथ से नहीं कर पाओगे तो लाट सकते हो, लेकिन बेस्ट रिजल्ट के लिए हाथ की हेल्प से इसी तरह के अच्छी तरह से इसको पिज़्ज़ा बेस को फैला देना। अब मैंने यहाँ पे एक थाली के ऊपर रख दी दूँ तो पहले मैंने थाली को ग्रीस करके मतलब थोड़ा सा ऑयल लगा के रख दिया था। नॉर्मल जो घर का थाली होता है उसी स्टील का थाली मैंने यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए उसके ऊपर डाल के भी इसका जो थाली का साइज है उसी हिसाब से अच्छी तरह से फैला देती हूँ ताकि इसका शेप जो है वो परफेक्ट आएगा। अब मैंने इस पिज़्ज़ा बेस के ऊपर ये देखिए ये फोक की हेल्प से अच्छी तरह से इसको छेद कर रही हूँ। छेद भी बहुत बढ़िया सा करना है, ऐसे फिर पिज़्ज़ा बेस जो ये बहुत ज़्यादा फूल जाएगा तो मतलब पिज़्ज़ा जैसा लगेगा नहीं, वो ब्रेड बन जाएगा। तो इसीलिए इसको अच्छी तरह से फोक की हेल्प से इसको इसी तरह के छेद कर लिया। आप देखिए मैंने यहाँ पे लिया कुछ ग्रेटेड चीज़ और कुछ वेजिटेबल, जैसे मैंने लिया कैप्सिकम, अनियन और ले रही हूँ मैंने टमाटर। आप आपका मनपसंद सब्जी ले सकते हो। और ले रही हूँ मैंने यहाँ पे थोड़ी सी पनीर। पनीर को मैंने थोड़ा सा पहले फ्राई कर लिया। कच्चा वाला पनीर से ज़्यादा ये वाला फ्राई किया हुआ पनीर यूज़ करेंगे तो उसमें टेस्ट अच्छा आएगा। अब मैंने डाल ली हूँ ये टोमेटो सॉस। कुछ दिन पहले मैंने टोमेटो सॉस का रेसिपी शेयर की है, बहुत ही परफेक्ट बनी है। आप चाहे तो पिज़्ज़ा सॉस भी डाल सकते हो। अगर ये सॉस का रेसिपी देखना चाहती हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी। बहुत बढ़िया सब परफेक्ट ये टोमेटो सॉस मैंने घर पे बनाई हूँ। अच्छी तरह से टोमेटो सॉस लगा दिया। आप डाल रही हूँ चीज़। चीज़ भी जितना डालेंगे उतना बढ़िया से इसका टेस्ट आएगा। डाल देते हुए काटे हुआ वेजिटेबल्स। सब्जी भी आपका जितना मन चाहे उतना डाल सकते हो, क्योंकि आप घर पे बना रही हो। तो मैंने भरपूर मैंने इसके अंदर वेजिटेबल्स डालूँगी एक पिज़्ज़ा के ऊपर। ये देखिए कैप्सिकम, प्याज और मैंने डाल देती हूँ यहाँ पे जो टमाटर काटा हुआ रखी थी वो टमाटर भी डाल देती हूँ।
चाहे तो आप कॉर्न वगैरह भी मतलब स्वीट कॉर्न वगैरह भी डाल सकते हो, रियली बहुत ही मस्त इसका फ्लेवर आएगा। डाल देती हूँ पनीर। और एक बात ज़रूर ध्यान रखना, कच्चा वाला पनीर यूज़ ना करेंगे, ऐसे थोड़ा सा अगर फ्राई करके इसके अंदर पनीर डालेंगे तो रियल बहुत ही परफेक्ट टेस्ट आएगा। भरपूर मैंने वेजिटेबल्स डाल दिया। अब इसके ऊपर और भी डाल रही हूँ थोड़ा सा ये चीज़। वही मैं बता रही हूँ, जितना चीज़ डालेंगे उतना बढ़िया सा इसका टेस्ट आएगा दुकान जैसा। अच्छी तरह से भरपूर मैंने चीज़ डाल दिया। ये देखिए बन गया, कितना बढ़िया सा देखने में लग रहे हैं ना। अब मैंने इस चीज़ के ऊपर डाल ली हूँ थोड़ी सी ओरिगेनो। रियली बहुत ही मतलब दुकान जैसा इसका फ्लेवर आएगा तो ओरिगेनो ज़रूर डालना। अब डाल देती हूँ मैंने थोड़ी सी chilli flakes. Chilli flakes oregano बहुत ही अच्छा मस्त इसके फ्लेवर आएगा। ये देखिए थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी मैंने इसके ऊपर डाल दी, तो ज़्यादा नहीं डालेंगे, अगर घर में बच्चे खाएंगे तो ज़्यादा चिली फ्लेक्स मत डालिए, लेकिन ओरिगेनो ज़रूर डालना। अच्छी तरह से इस पिज़्ज़ा को मैंने डेकोरेट कर लिया। अब चलिए इसको बेक करते हैं। तो बेक करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया, कढ़ाई के ऊपर डाल दिया है ये रेती और रख रही उसके ऊपर एक स्टैंड। अच्छी तरह से इसको पहले प्रीहीट करना है, कम से कम पाँच से सात मिनट तक प्रीहीट करने के बाद ही ये पिज़्ज़ा बेस डालना है। प्रीहीट नहीं करेंगे तो ये अच्छी तरह से बेक नहीं होगा। ये देखिए डाल दिया। अब मैंने इसको कम से कम तीस मिनट तक पकाऊंगी। तीस मिनट तक ज़रूर पकना, क्योंकि ये पिज़्ज़ा बेस पकने में टाइम लगेगा। तब तक मैंने दूसरा वाला जो डो है उसको भी बना लेती हूँ पिज़्ज़ा। और ये पिज़्ज़ा बनाने के लिए थोड़ा सा टाइम इसीलिए लगेगा, अगर पहले पिज़्ज़ा बेस को पहले पका लेंगे उसके बाद ये वेजिटेबल्स वगैरह डालेंगे तो उसमें थोड़ा सा टाइम कम लगेगा। लेकिन अगर पहले वेजिटेबल्स पक जाएगा, चीज़ भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा, लेकिन अगर ये पिज़्ज़ा बेस अच्छी तरह से पकेगा नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। तो इसीलिए कम से कम तीस से पैंतीस मिनट इसको पिज़्ज़ा बेस को पकाना है। थोड़ा सा बीच में चेक कर लेना एक बार, लेकिन इसको टाइम लगेगा थोड़ा सा। तो आप लोग चाहे तो पहले इसको पिज़्ज़ा बेस को अच्छी तरह से इसको बेक कर लेंगे, उसके बाद अगर ये सब्जी वगैरह डालेंगे बेक करेंगे तो उसको थोड़ा सा टाइम लग, कम लगेगा। इस पिज़्ज़ा बनाने का सब टिप्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। रियली बहुत ही परफेक्ट बनेगा। आप लोग घर पे अगर एक बार बना के देखेंगे तो दुकान से खरीदेंगे नहीं, इतना बढ़िया सा परफेक्ट बनेगा। ये देखिए दूसरा भी पिज़्ज़ा बेस इसी तरह की मैंने बना रही हूँ। एक कप मैदा से दो दो पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाएंगे कितना आसानी से। तो मैंने तीस मिनट के बाद ये देखिए, मैंने तीस मिनट के बाद चेक करती हूँ पिज़्ज़ा कैसे बेक हुई है। ये देखिए कितना बढ़िया सा मस्त ये बेक हो रहे। तीस मिनट टाइम तो ज़रूर लगेगा। मैंने फोक से एक बार चेक कर लेती हूँ कि, कि ये पिज़्ज़ा पका कि नहीं, पहले चेक कर लेती हूँ उसके बाद निकालूंगी। ये देखिए मतलब अच्छी तरह से फोक निकाल के आ रही है, परफेक्ट ये बेक हो गया। टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगा, लेकिन अगर परफेक्ट इस पिज़्ज़ा का बेक करना है, ऐसे हम लोग सोचेंगे कि वेजिटेबल्स पक गया, ऊपर से चीज़ भी मेल्ट हो गया, लेकिन ये कम से कम तीस मिनट तक ज़रूर पकाना है। कम हीट में पकाएंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए कितना बढ़िया सा मस्त ये, और इसका जो फ्लेवर है मतलब ओरिगेनो, चिली फ्लेक्स और ये सब्जी चीज़ का जैसे दुकान जैसा लग रही है, परफेक्ट टेस्ट के साथ परफेक्ट ही रेसिपी मैंने शेयर कर रही हूँ। ये देखिए इसको मैंने निकाल लिया। अब मैंने दूसरा जो प्लेट रेडी करके रखी थी वो भी बेक होने के लिए रख देती हूँ।
दूसरा वाला जो पिज़्ज़ा बनेगा वो टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि ये जो कढ़ाई है वो पहले से बहुत अच्छी तरह से गर्म है, तो इसीलिए ये पिज़्ज़ा सेकंड वाला पिज़्ज़ा बनाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये देखिए दो दो पिज़्ज़ा बन गया एक का मैदा से। और ये देखिए साइड भी कि कितना बढ़िया सा पक गया, मैंने दिखाती हूँ। ये देखिए नीचे का कलर भी देखिए कितना परफेक्ट है, है ना मस्त, ऊपर नीचे बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये पिज़्ज़ा बनाई हूँ। अब मैंने काट के दिखाती हूँ। ये देखिए चीज़ भी ज़्यादा देर तक ओवर अगर इसको पकाएंगे तो ये भी कड़क हो जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट ये पिज़्ज़ा बन गया। रियली आप लोग एक बार घर पे बना के देखिए, बहुत मज़ा आएगा बनाने में। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।